नमस्कार, मैं हूँ नवीन और आप देख रहे हैं Aalochana.
साफ सीसीटीवी फुटेज में नजर आ रही है। देखिए जो तस्वीरें आप देख रहे हैं, इनको गौर से देखेंगे तो आपको गाड़ी के नीचे लड़की साफ नजर आएगी।
मेरे बच्चे को कौन देखेगा सर? मेरे सब कुछ ही वही थी, मेरे कोई नहीं है। मेरे बेटी वही थी, बेटा भी वही था मेरे।
जिस दिल्ली में nirbhya हत्याकांड की चीखें अभी धूमिल भी नहीं हुई थी, उसी दिल्ली में फिर से नए साल के आगमन पर एक अबला लड़की को पिकनिक मनाते पांच लोगों से सवार कार ने 12 किलोमीटर तक घसीटकर इंसानियत को शर्मसार करते हुए शासन प्रशासन की हैवानियत का भी पोल खोलती देखी गई। नए साल का आगमन शायद हो चुका था। दुनिया अपने तौर तरीके से एक जनवरी के लिए सपने संजोए थे, लेकिन हर कोई इतना खुशनसीब नहीं होता मेरे दोस्त। तारीखें, दिन, महीने, साल भले बदलते हैं कैलेंडरों में, लेकिन ज़िंदगी हर किसी की नहीं बदलती। इकतीस दिसंबर की रात जब आप सो रहे थे या अपनों को नए साल का विश कर रहे थे, तब दिल्ली में दूसरी nirbhya हत्याकांड हो रहा था। वैसे शहरें कभी सोती नहीं, जागते शहर के सड़कों पर सरेआम दरिंदगी हो रही थी, तब इंसान को इंसान होने पर शर्मिंदगी दिलाने वाली थी, रोंगटे खड़े कर देने वाली थी, ज़मीर को हिला देने वाली थी। जिस लड़की के पिता आठ साल पहले गुजर चुके हों, माँ की किडनी खराब हो गई हो, उसकी मजबूर बेटी पार्ट टाइम नाइट ड्यूटी कर दिल्ली की सड़कों से घर लौट रही हो, वो भी ठंड की कुकुरती रातों में, महज उम्र बीस साल हो, उसके ऊपर छोटी बहनें और भाइयों का पालने का जिम्मा सवार हो और माँ घर की सहारा करने वाली बेटी का इंतज़ार कर रही हो, उस दौरान इंसान रूपी पांच राक्षस अमीर शहजादे कार में सवार लड़की के स्कूटी में टक्कर मार दे, अधमरा कर कपड़े फाड़ दे, उसका गैंग रेप करे, कार से घसीटते हुए 12 किलोमीटर तक शरीर के अंग अंग को छत विछत करे, ऐसे कार में लटकी लड़की का शरीर कंकाल बन जाए, मांस के लोथड़े सड़कों में सौन जाए, बस हड्डियां ही कार से घसीटता रहे और दो घंटे तक इस तरह सड़कों पर नंगा नाच चलता रहे, तो आप पुलिस को क्या कहेंगे? उस यात्री को क्या कहेंगे जो केवल तमाशा देख रहे थे? क्या ये लोग इंसान थे? आप मानते हैं जिसका ज़मीर तक नहीं हिला?
सोनीपत के मुरथल से न्यू ईयर पार्टी मनाकर शराब पीकर खाना खाकर ये मंगोलपुरी की तरफ जा रहे थे जब सुल्तानपुरी थाना इलाके के अंदर ये हादसा हुआ। और सबसे अहम बात, जो लड़की है, जो पीड़िता है, मृतका है, वो अपने घर में अकेली कमाने वाली थी, पार्ट टाइम जॉब करती थी। कल रात को भी एक फंक्शन से जॉब कर कर, पार्ट टाइम जॉब कर कर घर वापस लौट रही थी। पिता की उसकी मृत्यु हो चुकी है, घर में एक बीमार माँ है और दो छोटे भाई बहन है।
यहाँ केवल दो लोगों का जमीर हिला था, सड़कों से दोस्ती करने वाले पहले जोमेटो डिलीवरी बॉय का, जिसने 31 दिसंबर की रात करीब दो बजे अग्रसेन वाली रोड की तरफ फूड डिलीवरी करने जा रहा था। तभी अचानक पुलिस चौकी देखते ही एक कार तेजी से वापस मुड़ गई। डिलीवरी बॉय के बाइक उस कार से टकराते टकराते बची। तभी देखा कार के नीचे लड़की का सिर नजर आया, उसकी पूरी बॉडी कार के नीचे घिस रही थी। देखते ही डिलीवरी बॉय की जान निकल गई। पुलिस से बताया तो गैर जिम्मेदार पुलिस बोले, जा तू अपना काम कर। एक दूसरा शख्स भी था जिसने लड़की को कार के नीचे घसीटते हुए देखा। तभी पुलिस को कॉल किया, लेकिन पुलिस ने बहुत देर कर दी मेहरबान आते आते। इंसानियत शर्मसार हो चुका था। अमित शाह की पुलिस मामले को रफा दफा करने की कोशिश करने लगी। इस घटना को महज दुर्घटना बताकर रफा दफा करने की कोशिश की गई, लेकिन लोगों में आक्रोश और प्रदर्शन ने पुलिस को कार्रवाई करने पर मजबूर किया। दस साल पहले इन्हीं सड़कों पर nirbhya का भी रेप करके सड़कों पर फेंक दिया गया था। इन दस सालों में कहाँ बदला है दिल्ली? आज भी राक्षस हैं, कल भी थे। तड़ी पार कितने भी दावे कर ले, हालात नहीं बदलते, बस आंकड़े बदलते जाते हैं।
मुरथल से आ रहे थे तो दिल्ली में बॉर्डर पे भी अच्छी चेकिंग होती है वो, तो क्यों नहीं उन लोगों को चेक किया गया? वहाँ शराब पीकर गाड़ी अगर चला रहे थे तो उनको रास्ते में रोका क्यों नहीं गया? और।
पीड़िता की मां बताती है कि बेटी इवेंट्स की फील्ड में काम किया करती थी। शादी ब्याह में स्वागत करने में जो लड़की साड़ी पहनकर खड़ी रहती है वही काम किया करती थी। इस इवेंट से 500 से 1000 रुपये मिल जाया करते थे। दो साल से वो यही काम कर रही थी। उसके पिता की आठ साल पहले हत्या हो गई थी। बड़ी और छोटी बहन की शादी हो गई थी, लेकिन वह कहती थी कि मैं शादी नहीं करूँगी। रोती बिलखती माँ आगे बोली, हमारे पास तो अंतिम संस्कार के पैसे भी नहीं हैं।
तो बस मुझे इंसाफ दिला दो सर। मेरी बेटी के साथ कुछ गलत नहीं हुआ होता तो फिर नंगी कैसे पाती? सड़क के रोड के एक्सीडेंट होते हैं तो तनका कपड़ा घिसड़ता है, मगर नंगा नहीं होता बिल्कुल। मैंने सर मेरे बच्चे के साथ बहुत गलत हुआ है।
बेटी 31 दिसंबर की शाम को छः बजे घर से निकली थी। घर में कमाने वाली सिर्फ वही थी। मैंने उससे कहा था कि सब्जी ले आना। फिर रात को करीब आठ बजे मेरी फिर बात हुई थी। मैंने पूछा था कब तक आओगी, तो बोली कि अभी काम है, लौटने में तो सुबह के चार बज ही जाएंगे। फिर उसके एक्सीडेंट की खबर मिली। हमारे पास तो इतने पैसे भी नहीं हैं ठीक से उसका अंतिम संस्कार कर पाएँ। ऐसी घटनाएं हर किसी को डराती है दोस्त, क्योंकि हर किसी के घर में बहन बेटी है।
इस केस का हश्र क्या होगा? कुछ दिन टीवी में चलेगा, अदालत में मामला चलेगा और रोड एक्सीडेंट बताकर बहुत कम सज़ा पर आरोपी को छोड़ दिया जाएगा। और जिस तरीके से लड़की के परिवार वाले पर नई सुबह गुजरी है, वही सुबह किसी और परिवार पर गुजरेगी। आप देख रहे थे Aalochana. मैं आपका दोस्त नवीन कुमार। धन्यवाद।